हलो नमस्कार मित्रों आप सभी का यूटूब के सुपर इंडिया चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे स्पने में इस्त्री का विभिन नवस्थाओं में देखने का क्या आर्थ होता है क्या मतलब होता है आने वाले दिनों में क्या सुपनफल प्राप्त होता है किस प्रकार जीवन क्रम में परिवर्तन होता है कोई गरीव विक्ती किस प्रकार अमीर बन सकता है और मूर्ख विक्ती किस प्रकार विद्वान बन सकता है अपमान जनक विक्ती जीवन वितीत करने वाला किस प्रकार समाज में मान सम्मान प्राप्त करता है सपने में विविन नवस्थाओं में इस्तरी के अनेक रूपों में दिखाई देने का क्या सपनफल होता है इस वीडियो में सभी प्रकार के रूपों के बारे में बात करेंगे यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृप्या रेड बटन को दबा कर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा कर आप आने वाले पीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं तो चलिए मित्रों बात करते हैं सुपन फल के पारे में यदि आप सपने में सुन्दर वस्तर जैसे की सफेद वस्तर पहने हुए कोई अच्छी स्तरी देख रहे हैं कोई महिला देख रहे हैं जो सफेद माला से भी सुसजित हो सकती है जो सफेद माला या सफेद वस्तर और आभूसरों से युग्त महिला यदि आप सुपन में देख रहे हैं या इस प्रकार की सजी धजी मलिला आपका लिंगन करती है तो आपको जीवन में आतरिक मातरा में सुख संपत्ती प्राप्त होने का संकित होता है कि आने वाले दिनों में आप एक धनाड़ी बेक्ती बनेंगे आपकी जो संपत्ती है वा निरंतर बढ़ती जल जाएगी और आपके परिवार में हमेशा ही सुख संती बनी रहेगी और यदि आप सपने में रत्नों से सजी हुई महिला कोई उच्च कुल की स्तिरी को देखते हैं Wow कि छतरी कुल की या किसी एसे महान विक्ती की स्तिरी को देखते हैं जो वहती रत्नों से सुख सजीत हुई है एसे विक्ति के सुपन में यदि कोई इस्त्री चाहे हस्ते विए घर में आए या किसी अन्यवस्था में आए तो ये भी आपके लिए मनों वान्चित फल की प्राप्ति होने का संकेत होता है कि आप जो भी इच्छा रखते हैं तो उसकी पूरी होने का संकेत होता है आपके जोगी कारियें उनमें आप निश्चिती चपलता प्राप्त करते हैं और यदि कोई उच्चे कुलीन इस्त्री वस्त आदि से सजी धजी आभूसनों से युक्त हस्ती हुई इस्त्री परसंद मुद्रा में आपके घर में आती है कोई वरतन आदि देती है या कलस आदि देती है या कोई फल आदि लाकर आपको पदान करती है तो आपको निश्चित ही अचल धन की प्राप्ति होती है या किसी ऐसे इस्थान से धन का लाप होता है या जमीन जाइदाद का या किसी परिवार में अचानक कहीं किसी प्रकार का आपको लाव प्राप्त होता है और यदि कोई उच्चिकलून इस्तरी अन्फलफूल या चंदन आदिया मोती का हार या धूर्द दही आपको लाकर प्रदान करती है तो ये आपको राज सम्मान प्राप्त करने वाला होता है कि आप राज इस्तर पर या देश इस्तर पर या विदेश इस्तर पर आपको राज सम्मान प्राप्त होता है आपके पद और प्रतिस्ठा में निश्चित ही बरोत्री होती है तो यह आपके लिए बेद अच्छा और शुक्षपना होता है और यदि आप सपने में सुसजित कुमारी कन्या जो बहुत ही सुन्दर अवस्था में प्रसन्न होकर प्रसन्न मुद्रा में आपको कोई पुस्तक आदि दे रही है या आपको ऐसा ग्यान परदान कर रही है जो आपने कभी नसुना हो तो ऐसे विचितर ग्यान को प्राप्त होते हैं यदि आप सुपने में देख रहे हैं किसी कुमारी कन्या से तो ये भी आपके निश्ची सफलता और आपकी समाज में ख्याती होने का संकेत होता है कि आप बहुत जल्द ही आप एक विद्वान की तरह आप अपने समाज में कारी करेंगे आपका मन सम्मान बढ़ेगा और कोई इस्त्री सपने में माता की भादी आपको अध्यन कराते हुए कोई माता कोई स्थ्री आपको पढ़ा रही है या वी सुविख्यात पन्वी या आपको किशी घारे में प्रुसिद्धी प्रदान कराता है इस प्रापिदान करתा गृंति आपको बहुत ही उन्नती और ख्याती प्राप्त होती है और कोई कुलीन इस्त्री जिसे कोई मंत्र यादी देती है तो वा भी विद्वान होता है और बहुत ही मात्रा में धन प्राप्त करता है इसा वेक्ती हर कारी में गुरी होता है और कोई उच्चे किलुईन इस्त्री जैसे ब्राम्हर आदी की इस्त्री या कन्या ब्राम करने का संपन्नता सुचक सुपना होता है कि आने वाले भविश में आप सब प्रकार की सुख सुविधाय प्राप्त करेंगे और कोई दिभिनारी जैसे कोई देवी देवताओं से सम्मधित इस्तरी बहुत सुन्दर होती है इस प्रकार की इस्तरी यदी दिखाई देती है अब सरा आदिस्तरीयां जो बहुत ही सुन्दर होती है इस प्रकार की इस्तरी यदी ये कहती है कि आप मेरे पती है और ऐसा सुपना देखने के वाद यदि आप तुरंत जाग जाते हैं तो निश्चित ही आपको राज्य सम्मान प्राप्त होता है आपको प्रचुर मात्रा में धन दवलत मिलती है तो इस प्रकार के सुपने इस तरी में देखना आपके जीवन को बहुत जल्द ही बदल देने वाले होते हैं तो मैंने जवाब को जानकारी दी कैसी लगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेर करें इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद मित्रों